हेलो दोस्तों दोस्तों आप देख रहे हैं अपना चैनल tecki Ajay tecki ajay मैं ajay budaniya आपका दोस्त। तो इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं do while loop की, ठीक है। इससे पहले हमने दो लूप देखे हैं, for loop and while loop. तो उन दोनों लूपों में क्या होता था, उन दोनों लूप से ये कैसे डिफरेंट है इसकी बात करेंगे, और इसका सिंटेक्स क्या होता है do while loop का, प्लस इसका एग्जाम्पल भी देखेंगे, ठीक है। तो देखो सबसे पहले उन दोनों से डिफरेंट कैसे है, तो उन दोनों में क्या होता था, उन दोनों के अंदर होता था कि पहले आपकी कंडीशन चेक होती थी, अगर कंडीशन ट्रू होती है तो आपका कोड एग्जीक्यूट होगा, अगर कंडीशन फॉल्स हो जाती है तो आपका कोड एग्जीक्यूट नहीं होगा। बट do while loop में अंदर डिफरेंट क्या है, अगर आपका कोड, आपकी जो कंडीशन अगर वो फॉल्स है, अगर आपकी कंडीशन ट्रू नहीं होती तो भी एटलीस्ट एक बार आपका कोड रन होगा ही होगा in the do while loop. But while loop और फॉर लूप में क्या है, उन दोनों के अंदर आपका कंडीशन अगर ट्रू नहीं है तो बिल्कुल आपका कोड रन नहीं होगा। बट do while के अंदर आपका एक ना एक बार कोड रन होगा ही होगा, चाहे कंडीशन फॉल्स हो या ट्रू हो। तो उसको एक बार एग्जांपल देख लेते हैं, ठीक है। तो चलो let on the P C, ठीक है। सबसे पहले देखो क्या करते हैं, सिंटेक्स देख लेते हैं। सिंटेक्स क्या होता है, तो सिंटेक्स होता है डू, आपको सिंपल do लिखना है, यहाँ पे ब्रैकेट देना है, यहाँ पे आपकी ब्रैकेट आएगी, जो कोड आएगा वो यहाँ पे आएगा, फिर वाइल यहाँ पे आपकी कंडीशन आएगी। तो मैं कंडीशन यहाँ पे लगा देता हूँ, जैसे कि यहाँ पे लगा देता हूँ let user equal to one, user equal to one मैंने दिया। इसके बाद यहाँ पे कंडीशन लगा देता हूँ user less than equal to ten. अगर user less than equal to ten है तो क्या करो, कंसोल डॉट लॉग, सिंपल सा यहाँ पे क्या है यूजर, यूजर मैंने किया, प्लस आपको यहाँ पे भी भूलना नहीं है, आपको यहाँ पे देना है यूजर को इंक्रीमेंट करना ही करना है। या तो आप यूजर प्लस प्लस कर सकते हो या फिर user equal to user plus one कर सकते हो। टोटली दोनों सेम ही चीज़ है, कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, दोनों एक ही काम करेंगे, ठीक है। तो अभी मैं देखो आप एक प्रिंट सेव करता हूँ तो ये देखो आप एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, आपको पता है ये उस टाइप से वर्क कर रहा है। बट इसके अंदर डिफरेंस क्या है, यहाँ पे कंडीशन क्या है, यूजर दस से छोटा होना चाहिए जब भी वो हो। अगर मैं यूजर को ग्यारह कर दूं, अब एक चीज़ देखो, जैसे मैंने यूजर को ग्यारह किया तो user console dot log user ग्यारह, ये अपना कोड एक बार ग्यारह प्रिंट हुआ उसके बाद रुक गया है, ठीक है। तो ये किस टाइप से रुका है, आपको मैं एक चीज़ दिखा दूँ, यहाँ पे कर देता हूँ it's run, तो देखो ग्यारह it's run ये हो रहा है। किस टाइप से हुआ, do while loop क्या करती है, सबसे पहले अपना लेट यूजर इलेवन है, ठीक है। इसके बाद ये I do के अंदर, डू के अंदर मतलब करो, ये आपका जो यहाँ पे जो भी कोड होगा वो आपका इस ब्रैकेट के अंदर होगा, इसके अंदर जितना भी कोड होगा उस कोड को आपको रन किया जाएगा। Do do loop do while loop इस कोड को रन करेगी। अब यहाँ पे क्या हुआ, इसने लिखा console dot log user it's run, इसको प्रिंट कर दो और यूजर है उसको इंक्रीमेंट कर दो एक से। तो क्या हुआ, यूजर को इंक्रीमेंट कर दो एक से, तो यूजर को एक से इंक्रीमेंट कर दिया। अब क्या हुआ, यूजर हो गया इलेवन। तो क्या यूजर को पहले तो इसने प्रिंट कर दिया, फिर उसको इंक्रीमेंट किया तो यूजर हो गया इलेवन।
नहीं यूजर ट्वेल्व हो गया, पहले यूजर इलेवन था, यहाँ पे यूजर ट्वेल्व हो गया, फिर ये आया यहाँ पे ये कोड रन हुआ। सबसे पहले आपका ये कोड रन होगा, इस कोड रन होने के बाद कंडीशन चेक। उनमें क्या होता है, पहले condition check then code run. इसके अंदर क्या होगा, पहले कोड रन होगा एक बार एटलीस्ट, उसके बाद आपकी कंडीशन चेक होगी, फिर वो कंडीशन अगर ट्रू होती है फिर आपका फर्दर कोड रन होगा, अगर कंडीशन फॉल्स होती है तो आपका कोड वहीं हट जाएगा और इस लूप से बाहर आ जाएगा डायरेक्ट। तो मैं अभी यहाँ पे कर दूं, ठीक है, console dot log log hello, मैं अगर हेलो करता हूँ देखो हेलो प्रिंट हो गया, ठीक है। तो मेरा क्या कोड है, जैसे पूरी लूप खत्म हुई, कंडीशन नहीं ट्रू हुई तो एक कोड लूप इसके do while loop के बाहर आ गया। वहीं मैं अगर यहाँ पे टेन कर दूं, अब आप चीज टेन किया, अब क्या ये लूप रन हो गया नहीं होगी, आप बताओ, बोलो नीचे कमेंट करो कि ये लूप रन होगी या नहीं होगी। तो देखो अभी इसको समझ लेते हैं। देखो सबसे पहले क्या है, यूजर टेन प्रिंट हुआ, फिर उसके अंदर एक इंक्रीमेंट हुआ है, इंक्रीमेंट होने के बाद क्या ये हो गई इलेवन, तो यहाँ पे देखेंगे तो आप देखो तो आपके सामने होगा टेन it's run, ठीक है, टेन it's run, but आगे रन नहीं हुई है। एक बार रन हुई है उसके बाद आगे रन नहीं हुई है। आगे क्यों नहीं हुई है, because ten जैसे यहाँ पे वैल्यू हो गई थी इसकी इलेवन, यूजर की वैल्यू यहाँ पे हो गई इलेवन। मैं आपको एक कंसोल भी करके दिखा देता हूँ, यहाँ पे कंसोल डॉट लॉग मैं यहाँ पे कर दूँ यूजर को, अगर यहाँ पे मैं यूजर कर दूँ तो आप ये देखो यहाँ पे यूजर की वैल्यू हो गई इलेवन, तो इलेवन क्या है, इससे छोटा, तो कंडीशन होगी अपनी फॉल्स, कंडीशन फॉल्स हुई तो ये प्रिंट नहीं होगा। वहीं मैं इसको अगर नाइन कर दूँ तो आपका फिर चलेगा, नाइन और टेन ये दोनों आएंगे। इसको एक बार हटा दूं, देखो अब देखो अब आपके नाइन एंड टेन ये दो बार रन हुई है, क्योंकि पहली बार क्या है कंडीशन, पहली बार तो इसने कंडीशन चेक नहीं की, डायरेक्ट ऐसे ही रन हो गई, ठीक है। पहली बार कंडीशन डायरेक्ट रन हो गई, दूसरी बार में क्या हुआ, इसने पहली बार में कंडीशन डायरेक्ट रन हुई, दूसरी बार में इसने क्या किया, यहां से उठाया, यहां से उठाते इसको क्या हुआ, इस यूजर को एक से इंक्रीमेंट कर दिया, इंक्रीमेंट किया तो ये क्या अभी हुआ नाइन, तो टेन हुआ, टेन तक भी चलनी चाहिए तो टेन तक भी चली है। तो इस टाइप से अपनी do while loop work करती है, ठीक है। आप इसको थोड़ा अगर कॉम्प्लेक्स भी करना चाहो तो आप कॉम्प्लेक्स भी कर सकते हो, ठीक है। वो आप काफ़ी जब प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स पे जब ध्यान देंगे, जब उन सब चीज़ों को हम तोड़ मरोड़ के आपको अलग अलग आइडियाज़ दूंगा किस टाइप से आप इसको आगे बढ़ा सकते हो, अपनी प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल को इंक्रीज कर सकते हो, ठीक है। तो आशा करता हूँ फिलहाल इस वीडियो का मोटिव था कि आपको do while loop समझाना, तो आपको अगर do while loop समझ में आ गया तो इस वीडियो का मोटिव पूरा हो चुका है, ठीक है। हम फर्दर आगे देखेंगे इन सबको लूप्स को कुछ एडवांस लेवल में भी यूज़ करेंगे, इन लूप्स को कुछ एडवांस फीचर बनाने के काम लेंगे, ठीक है, एग्जाम्पल्स में अपने। तो इस वीडियो में तक टेक केयर, बाय बाय।